किस गलती के कारण रावण शिवलिंग को लंका नहीं ले जा सका? जानिए पूरी कहानी। पौराणिक कथाओं के अनुसार इस ज्योतिर्लिंग का संबंध भगवान शिव के परम भक्त रावण से है। एक बार रावण भगवान शिव को प्रसन्न करने के लिए हिमालय पर जाकर घोर तपस्या कर रहा था और अपने एक एक करके अपने नौ सिरों को काटकर शिवलिंग पर चढ़ाने शुरू कर दिया। जब वह अपना दसवां सिर काटकर चढ़ाने जा ही रहा था कि तभी शिवजी प्रसन्न होकर प्रकट हो गए। शिवजी ने खुशी जाहिर करते हुए रावण को वरदान मांगने के लिए कहा। रावण चाह रहा था कि भगवान शिव उसके साथ लंका चलकर रहे। तब रावण ने वरदान में शिव को ही लंका ले जाने के लिए मांग लिया। शिवजी ने रावण को वरदान देते हुए कहा कि मैं सशरीर लंका में नहीं रह सकता हूँ, लेकिन तुम्हारी मनोकामना पूर्ण करने के लिए एक ज्योतिर्लिंग देता हूँ जो साक्षात मेरा स्वरूप होगा। इस ज्योतिर्लिंग के रूप में सदा तुम्हारे साथ रहूंगा। भगवान शिव मनोकामना पूरी करने की बात मान गए। महादेव ने मनोकामना को पूरा तो किया पर साथ ही एक शर्त भी रखी। उन्होंने कहा कि अगर तुमने शिवलिंग को कहीं रास्ते में रख दिया तो तुम इसे दोबारा उठा नहीं पाओगे। रावण ने शर्त मान ली और शिवलिंग लेकर चल दिया। इधर शिवजी की इस बात को सुनकर सभी देवी देवता चिंतित हो गए। सभी इस समस्या के समाधान के लिए सभी bhagwan vishnu के पास गए। तब श्री विष्णु ने इस समस्या के समाधान के लिए अपनी लीला रची। उन्होंने वरुण देव को आचमन के जरिए रावण के पेट में घुसने को कहा। इधर रावण देवघर के पास पहुंचा ही था कि उसे लघुशंका लग गई। ऐसे में रावण को समझ नहीं आया कि क्या करे। तभी उसे बैजू नाम का ग्वाला दिखाई दिया जो bhagwan vishnu थे। रावण ने बैजू को शिवलिंग पकड़ाकर लघुशंका करने चला गया। रावण कई घंटों तक लघुशंका करता रहा जो आज भी एक तालाब के रूप में देवघर में है। इधर बैजू ने शिवलिंग को वहीं रख दिया। रखने की वजह से शिवलिंग वहीं स्थापित हो गया। इधर जब रावण लौटकर वापस आया तो देखा कि शिवलिंग जमीन पर रखा है। फिर उसने शिवलिंग को लाख कोशिश की उठाने की पर उठा नहीं सका। तब उसे भगवान की यह लीला समझ में आ गई और वह गुस्से में शिवलिंग पर अपना अंगूठा गढ़ाकर लंका को चला गया। इधर ब्रह्मा, विष्णु आदि देवताओं ने आकर उस शिवलिंग की पूजा की। शिवजी का दर्शन होते ही सभी देवी देवताओं ने शिवलिंग की उसी स्थान पर स्थापना कर दी। ऐसी ही मजेदार वीडियो देखने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें।